दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ paneer की बहुत ही झटपट बनने वाली paneer bhurji की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि सिर्फ paneer के साथ बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है और खाने में रोटी के साथ, पराठे के साथ ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए आज बनाना सीखते हैं सिंपल easy paneer bhurji की रेसिपी। यहाँ पे हम paneer को ले लेंगे। यहाँ पे मैंने मलाई paneer लिया है, काफ़ी सॉफ्ट होता है, नरम होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं कद्दूकस करते समय ये कितने आसानी से टूट रहा है। तो इसकी जो paneer bhurji है बहुत अच्छी बनती है। यहाँ पे मैंने इसे लिया था करीबन 400 ग्राम के जितना। आप 250 ग्राम या फिर आपको जिस जितनी भी क्वांटिटी में बनाना हो उस हिसाब से paneer ले लें, उसे कद्दूकस कर लें। तो मैंने करीबन आधा किलो के जितना ये paneer को कद्दूकस कर लिया है। एकदम बारीक वाला कद्दूकस ना करें, या तो मीडियम वाला यूज़ करें या फिर थोड़ा सा मोटा ग्रेट करें। अब कढ़ाई में हमने ले लेना है थोड़ा सा सरसों का तेल। ये सब्ज़ी हमारे यहाँ सरसों के तेल में थोड़ी बनती है क्योंकि उसमें ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। बाकी जिन लोगों को सरसों के तेल की स्मेल पसंद नहीं है वो उसे स्किप करके नॉर्मल रिफाइंड ऑयल या फिर घी के साथ भी बना सकते हैं। बट paneer में खुद का इतना घी होता है कि इसे हम सरसों के तेल में ही बनाना प्रेफर करते हैं। अगर आपको और ज़्यादा अच्छा टेस्ट बढ़ाना है तो आप इसमें एक चम्मच के जितना इसी पॉइंट पे बटर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़े से साबुत मसाले ऐड कर रही हूँ, जिसमें थोड़ा सा धनिया, ज़ीरा, हींग, ये सारी चीज़ें हमने ऐड की। और ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ paneer bhurji में, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, ये है प्याज। तो प्याज हमने यहाँ पे दो बड़े आकार के ऐसे रफली स्लाइस करके डाल दिए हैं। प्याज को हमें एकदम ब्राउन होने तक नहीं पकाना है। paneer bhurji में प्याज का जो एक क्रंच है वो बना रहना चाहिए, तो इसलिए इसको थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक ही पकाना है, ज़्यादा लाल नहीं करेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है दोस्तों, बहुत कम चीज़ों के साथ झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो अगर आप जल्दी में हैं, बिल्कुल फटाफट बनने वाली ये सब्ज़ी है। इसमें हम डाल देंगे दो कटी हुई हरी मिर्ची और साथ में एक चम्मच के जितना बारीक कटा हुआ अदरक। आप चाहे तो जिंजर गार्लिक पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास है तो। यहाँ पे मैं टेस्ट बढ़ाने के लिए डाल रही हूँ थोड़ा सा करी पत्ता। ये पर्सनली मैं ऐड करती हूँ, इसका टेस्ट मुझे paneer bhurji के साथ काफ़ी अच्छा लगता है तो इसलिए ऐड कर रही हूँ। बाकी आप इसे चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे। अब इसके बाद डालेंगे थोड़े मसाले, जिसमें है हल्दी पाउडर, नॉर्मल हमारे रेगुलर मसाले, धनिया पाउडर, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला और कश्मीरी मिर्च पाउडर। मैं लाल मिर्च नहीं यूज़ कर रही हूँ, जो तीखी वाली होती है। ये गया थोड़ा सा चाट मसाला।
बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। कश्मीरी मिर्च मैंने इसलिए ऐड किया ताकि हल्का सा एक कलर आ जाए। मुझे बहुत ज़्यादा तीखा नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी हम इसमें हरी मिर्ची काट के डाल चुके हैं। तो कश्मीरी मिर्च जस्ट कलर के लिए मैंने ऐड किया है। ये देखिए मसाले प्याज आपस में अच्छे से मिल चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ ये paneer. आप चाहें तो paneer को हाथ से तोड़ के भी डाल सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करने पे ना एकदम एक इवन टेक्सचर आता है, इस वजह से मैं हमेशा कद्दूकस करके ही बनाती हूँ। paneer bhurji में paneer को ज़्यादा पकाना नहीं होता है, नहीं तो आपके paneer हार्ड हो जाएंगे। वो जो सिल्की एकदम टेक्सचर होता है ना, एकदम स्मूथ की मुंह में जाते ही घुल जाए, इसीलिए आपको ये सब्ज़ी थोड़ी सी कम ही पकानी है। पहले ऑलरेडी मसाले प्याज पक चुके हैं, बस paneer को डाल के हमें मिला देना है। बस थोड़ी बहुत चीज़ें हम और डालेंगे। ये सब्ज़ी फटाफट बन के रेडी होती है। paneer को अच्छे से मिला ले। ये देखिए मसालों के साथ अच्छे से मिला लें। कुछ लोग टमाटर भी ऐड करते हैं, लेकिन मैं टमाटर के साथ paneer bhurji बनाना उतना पसंद नहीं करती हूँ, क्योंकि सिर्फ अगर आप प्याज के साथ बना के देखोगे तो इसका मुझे ज़्यादा अच्छा टेस्ट लगता है। सबकी अपनी अपनी चॉइस है, मुझे सिर्फ प्याज के साथ बनाना ज़्यादा अच्छा लगता है। इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और कसूरी मेथी। एक बार फिर से मिक्स करेंगे। अगर आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं, आप paneer bhurji बना रहे हैं, तो paneer bhurji बनने के बाद ऊपर से भी एक चम्मच अमूल बटर ऐड करेंगे ना, तो और ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने इसको बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बना के दिखाया है, ज़्यादा ताम झाम नहीं है इसमें। नॉर्मली ये सारी चीज़ें हमारे घर पे होती हैं। आप एक बार इस तरीके से paneer bhurji बना के देखेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए बिल्कुल सिल्की टेक्सचर है हमारी paneer bhurji का, क्योंकि हमने इसे ज़्यादा पकाया नहीं है। अगर आप इसे ज़्यादा पका दोगे, ढक के पका दोगे, तो paneer हार्ड हो जाएंगे। तो ये सीक्रेट था एकदम सिल्की स्मूथ paneer bhurji बनाने का। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक से दो मिनट के लिए और पकाएंगे और ये रेडी हो जाएगा। सबसे लास्ट में थोड़ा सा चाट मसाला मैं और डाल रही हूँ, ऊपर से मैंने टेस्ट किया था, मुझे कम लग रहा था, और ढेर सारे फ्रेश हरे धनिया पत्ते। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। वैसे गर्मा गर्म चपाती, फुलके या फिर पराठे के साथ बहुत अच्छा जाता है। इसे सर्व करें। तो दोस्तों अगर आज की ये सिंपल paneer bhurji की रेसिपी अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो, इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियोस अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशंस आपसे मिस नहीं हों। आप इसे थाली में एज अ साइड डिश एक सब्ज़ी के तौर पे सर्व कर सकते हैं। खाने में बेहद टेस्टी लगते हैं। अगर ये पुराने बच जाएं एक दिन पहले के, तो आप इसे पराठे में भी भर के paneer के पराठे बना सकते हैं। मल्टीपल यूसेज है। ब्रेड है, दो ब्रेड के बीच में रख के इसका सैंडविच भी बना सकते हैं। तो आप इसे मल्टीपल तरीके से एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ नए दिन। Till then take care, bye bye and keep cooking.